संचेई आवृत्ति वक्र या उजाईव का महत्व संचेई आवृत्ति वक्र या उजाईव का उपयोग आकणों के अध्यन में कई जगों पर होता है जैसे पहला जब आकडों के अध्यन में एक दिये हुए मूली से कम या अधिक ज्याद करना हो दूसरा ओजाइव का प्रयोग तुलनात्मक अध्यन के लिए भी किया जाता है तीसरा ओजाइव का प्रयोग केंद्री प्रवित्ती के माप जैसे मद्धिका, चतुर्थक, शत्मक, आधिकी गर्ना में किया जाता है चोथा विशिष्ट संचै अवृत्ती में चर का कौन सा मुली शामिल है वा भी ज्याद किया जा सकता है हमने सीखा बिंदु एक प्रारंभिक रूप से उद्धेश्ची विशेश को लेकर एकत्रित किये गए प्रेक्षण आकड़े कहलाते है बिंदु दु जब प्रेक्षणों की संख्या अधिक होती है तो उनकी बारंभारताओं को ग्याद करने के लिए हम मिलान चिन्हों का प्रियोक करते हैं बिंदु तीन दिये हुए आकड़ों में कोई विशेश प्रेक्षण जितनी बार आता है उस संख्या को प्रेक्षण की बारंभारता कहते हैं बिंदु चार आकड़ों की विभिन प्रेक्षणों की बारंभारताओं को दर्शाने वाली सानी बारंभारता बंटन सानी या बारंभारता सानी कहलाती है बिंदु पाँच जब प्रेक्षणों की संख्या बहुत अधिक होती है तो आकड़ों को समूहों में संगठित करते हैं जिनें वर्ग कहते हैं इस प्रकार प्राप्त आकड़े वर्गी कृत आकड़े कहलाते हैं बिंदु छै आयत चित्र वर्गी कृत आकड़ों का एक आलेखी निरूपन होता है जिसमें प्रत्येक वर्ग के लिए एक आयत खीचा जाता है जहां एक्स अक्ष में वर्ग अंतराल एवं वाई अक्ष में उचाई संगत बारंबारता से निर्धारित की जाती है बिंदु साथ वर्ग के मद्धी बिंदु को एक्स अक्ष तथा आवरित्तियों को वाई अक्ष में लेकर बनाये गया बहुभुज आवरित्ती बहुभुज कहलाता है बिंदु आठ दिये गए आकडों के लिए किसी विशेश वर्गांतर की निन्न सीमा के बराबर या उससे अधिक मिरिक्षडों की कुल संख्या होने पर अवरोही संचाई बारंबारता मिलेगी बिंदु नौ समोव बद्ध बारंबारता बंटन में यदी वर्गांतर भिन्न है तो सोपान आलेख में बारंबारता घनत्त के आधार पर आयतों की रशना करनी होगी बारंबार्ता घनत्य बराबर श्रेणी की बारंबार्ता बटा वर्गे की लंबाई गुडित आकणों की नियुन्तम श्रेणी बिंदू 10 समान आकणों का बारंबार्ता बहभुज और संचैय आलेक का छेत्रफल समान होता है